हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Motorola Edge 20 Fusion Android वालफोन में आप जो है charging sound and vibration setting को enable कैसे कर सकते हैं यानि कि on कैसे कर सकते हैं और ये charging sound and vibration setting जो है enable करने के बाद ये setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको detail में जानकरी देने वाला हूँ तो चलिए हैं आपर जो वीडियो को start कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page open करना है ठीक है setting page open करना है और आपको नीचे आना है यहाँ पर आपको option मिलेगा sound का sound पे select करना है इसके बाद sound के पर आपको option मिलेगा charging sound and vibration का ठीक है इसके सामने बटन दे रखा है इस button को select करना है तो यह बटन आपका blue color में on हो जाएगा यानि कि आपकी charging sound and vibration setting enable हो जाएगी ठीक है अभी setting जो है enable होने के बाद यह setting कैसे काम करती है यह मैं आपको समझा देता हूँ तो जब भी आप अपने mobile phone के साथ अपने mobile phone के charger को connect करेंगे ठीक है तो आपका mobile phone जो एक sound create करेगा मैं आपको दिखा देता हूँ ठीक है तो यहाँ पर मैंने अपना जो है यह charger यहाँ पर पहले जो है इस तरीके से sound create करती है charger को जैसे connect करते है अपने phone के साथ तो अब मैं आपको जो है इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके mobile phone में ठीक है तो इसके लिए आपको करना क्या है अपने mobile phone का setting page आपको open कर लेना है ठीक है setting page ओपन करेंगे तो सबसे उपर आपको यह option मिलेगा search setting अब यहाँ आपको search बार में type करना है setting का name charging sound and vibration ठीक है जो setting का name है वह आपको type कर देना है तो आपको नीचे की side इप option यह show हो जाएगा charging sound and vibration ठीक है जब यह option show हो जाता है तो इससे आपको जो है select कर लेना है ठीक है इससे होगा क्या आपका mobile phone आपको directly इस setting page में लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करता है तो यह मैंने आपको एक short कर तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में